Hello guys, welcome back to my new video. से बात करने वाले हम कल मार्केट में क्या हो सकता है। आज का दिन उतना अच्छा नहीं रहा ऑप्शन बायर के लिए, अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। बात करेंगे सबके बारे में। आप देखोगे तो आपको लगेगा अरे यार आज तो मार्केट ऊपर गया है तो आज तो पैसा बनना चाहिए था, लेकिन प्राइस एक्शन नहीं था अच्छा, जिस चक्कर में आज नहीं बना अच्छा पैसा, ना ही निफ्टी में ना ही बैंक निफ्टी में। जाएंगे टेलीग्राम के ऊपर, आज हमारे एसएल गए हैं, ठीक है, जिस चक्कर में फिर मैंने आज का काम बंद किया। आपको मैं दिखाना चाहता हूँ, मॉर्निंग में आपको लेवल्स दिए मैंने, उसके बाद आपको बोला कि बैंक निफ्टी में 52,550 के ऊपर कॉल साइड अपॉर्चुनिटी देखो एंड 52,380 के नीचे पुट साइड, लेकिन वो नीचे तो गया ही नहीं कुछ खास। अब देखो पहला ट्रेड हमारा बना बहुत छोटा, 450 से 475, उसके बाद मूव आया, लेकिन हमें जो मूव चाहिए जिस टाइम चाहिए तब नहीं आया। अगेन हमने एक ट्रेड दिया, 20 पॉइंट का एस एल हंट हुआ, जबकि इसमें भी मूव आया लेकिन तब नहीं आया जब हमें चाहिए, यानी कि देने के बाद जब इसको क्रॉस करे 396 को तब मूव आना चाहिए, लेकिन पहले क्या किया उसने एसएल लिया, उसके बाद मूव किया। तीसरा ट्रेड एक और हमने NIFTY 50 में दिया, 149 तक गया, 10-15 मिनट वहीं टाइम पास किया। अभी दिखाऊंगा कहाँ पर क्या सही टाइम पर ट्रेड दिया था, लेकिन कैसे मैनिपुलेशन हुआ वो भी आपको दिखाना चाहता हूँ मैं। तो यहाँ पर भी मैंने कॉस्ट टू कॉस्ट बाहर करवा दिया। अब इसमें कुछ लोगों का प्रॉफिट हुआ, कुछ लोगों का लॉस हुआ। जैसे कि यहाँ देख सकते हो आप प्रॉफिट है, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक प्रॉफिट में ट्रेड है, एक लॉस में ट्रेड है। यहाँ पर आप देखोगे तो एक लॉस में ट्रेड है, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक प्रॉफिट में एक लॉस में ट्रेड है, यहाँ पर एक प्रॉफिट में ट्रेड है। तो मिक्स रहा है कुल मिला के दिन, और यहाँ पर एक प्रॉफिट में ट्रेड है, ठीक है। तो कुल मिला के मिक्स डे, ज़्यादा लोगों ने काम किया नहीं, because मैंने पहले ही बता दिया था। आप लोगों को भी मैंने बोला कि ज़्यादा काम मत करो, ओवर ट्रेड मत करो, मिक्स डे है till now, because of that I stopped for today. Loss को लिमिट में रखना is important हमेशा। चलिए यहाँ पर देखो लोगों ने, अच्छी बात है कि लोग waiting for the good opportunity, loss में कम है जो भी लोग ट्रेड कर रहे होंगे, बट the point is जब हमारे प्रॉफिट होते हैं ना तो हमारे प्रॉफिट अच्छे होते हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे, अगर यहाँ देखोगे पिछले 2-3 दिन के प्रॉफिट जो मैंने डाले थे कल, तो आप यहाँ पे जाके देख सकते हो कि हमारे एसएल कितने कम जाते हैं। ओके, अब देखो यहाँ पर मैंने अपने मेंबर्स को ट्रेड दिया था, पहले समझा देता हूँ मैं सो that आपको समझ में आए कि ट्रेड गलत नहीं था, वक्त गलत बोल सकते हैं या मैनिपुलेशन बोल सकते हैं। मैंने अपने मेंबर्स को ट्रेड दिया था कहाँ पे, NIFTY 50 में मैंने अपने मेंबर्स को ट्रेड दिया था इस लेवल पे, ठीक है। ये जो आपको रेड कैंडल देखने को मिल रही है ना प्रीमियम में, इसके हाई के ऊपर हमने ट्रेड दिया था और यहाँ पर 5 10 15 मिनट तक ये सस्टेन किया इसके ऊपर, लेकिन मुझे चाहिए था इसके ऊपर एक बढ़िया मोमेंटम इस टारगेट के लिए, ठीक है। बट क्या हुआ, ऐसा नहीं। क्या गया मार्केट यहाँ तक? बिल्कुल। क्या मार्केट नीचे गया? बिल्कुल नहीं। लेकिन मार्केट ने क्या किया, एक ऐसी कैंडल ला के दे दी जिधर लोगों के अंदर डर आ जाए। डर आ जाएगा, मार्केट में कोई वापस से बाय नहीं करेगा, राइट। अब इस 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 वाली का, इस कैंडल का कोई लॉजिक है ना, तो इसने नीचे कंटिन्यू किया, ठीक है, कंटिन्यू जब इसको ऊपर ही करना था तो ये कैंडल लानी क्यों थी? इसलिए लानी थी कि जो लोग यहाँ पे ट्रेड प्लान कर रहे हैं फॉर the above levels, उनको एक बार एग्जिट करा दो, वो एग्जिट हो जाएंगे, फिर धीरे धीरे ऊपर जाएगा मार्केट और कोई वापस से ट्रेड नहीं लेगा। ट्रेड कब लेगा कोई वापस से? जब एकदम से बड़ा मूव आएगा, तब लोग सोचते हैं ट्रेड लेने की, ठीक है। जब ये स्लो स्लो मूव कर रहा होगा कोई ट्रेड नहीं लेगा। क्यों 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 नहीं लेगा ट्रेड? वेट करेगा वो ये लेवल्स निकलने के। ये देखो ये लेवल निकला, वापस से रेड कैंडल, फिर मार्केट साइडवेज, प्रीमियम में डिके होता रहा होगा और कुछ खास हुआ ही नहीं गाइस, कुछ भी नहीं हुआ। लेवल क्या था ये? चौबीस हज़ार एट्टी फाइव, चौबीस हज़ार एट्टी फाइव से चौबीस हज़ार सौ से ये कितना गया, डेढ़ सौ पचास पॉइंट, यानी कि पच्चीस पॉइंट तीस पॉइंट यहाँ पे मिलते अगर ये डायरेक्ट यहाँ पे इस टाइम पे चला जाता। तो क्या ट्रेड हमने गलत ली? नो, बस ये कैंडल नहीं आनी चाहिए थी, ये गलत हुआ, ठीक है। एंट्री सही थी, धीरे धीरे ये जाता भी तो लोग यहाँ पे होल्ड करते क्योंकि उन्होंने सही जगह एंट्री किया था। इसके बाद तो मुझे कहीं ढंग की एंट्री दिख ही नहीं रही है, वो यहाँ पर तो मुझे विक्स ही विक्स दिख रही है, ऊपर विक्स नीचे विक्स ऊपर विक्स नीचे विक्स, तो यहाँ पे कौन लेगा ट्रेड, खुद समझो, ठीक है। यही एक अपॉर्चुनिटी मिली थी जहाँ पर ट्रेड ले सकते थे, उससे पहले भी कोई अपॉर्चुनिटी नहीं थी। यहाँ पर देखो फुल ऑन रिजेक्शन ऊपर से रेड कैंडल का, और अगली ही दो बुलिश कैंडल विद ग्रीन कितनी अच्छी बनी है। तो सब ये मैनिपुलेशन है जहाँ पर लोग आज फंसे होंगे और अपना लॉस किए होंगे। कोई बात नहीं, it's fine, होते हैं कभी कभी दिन आते हैं ऐसे। वैसे हमारा NIFTY 50 में हम बहुत ही परफेक्ट तरीके से ट्रेड देते हैं, हमारे एसएल मिनिमम से मिनिमम जाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। चलिए अब देख लेते हैं कहानी आगे की क्या हो सकती है। मार्केट ने देखो हाई बनाया है, ठीक है, मार्केट ने हाई बनाया है नो डाउट, लेकिन इस तरीके से अगर मार्केट चलेगा तो पैसा नहीं बनेगा। पैसा बनाने के लिए हमको मोमेंटम चाहिए भैया। तो वापस से डाउन साइड का ये एरिया हमारा अब सपोर्ट एरिया रहने वाला है, चौबीस हज़ार का लेवल, चौबीस हज़ार सौ का लेवल एंड चौबीस हज़ार एक सौ अस्सी, चौबीस हज़ार दो सौ ये हमारे रेजिस्टेंस लेवल रहेंगे। मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पर है। मैं चाह रहा था यहाँ से मार्केट एक करेक्शन दे, मार्केट नीचे आए, पुट साइड में बढ़िया प्लान बने, लेकिन वो सक्सेसफुल ही नहीं हुआ। मार्केट ना नीचे आना चाह रहा है, ना अच्छे से ऊपर जाना चाह रहा है। जो लोगों को मार्केट ने यहाँ पे पैसा बनवाया है ना ये रैली में, अब वो उनका लॉस करा के हिसाब को करना चाहता है बराबर, ठीक है।
चलिए, तो कल की कहानी, हमें इस एरिया में नहीं करना है काम। ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 80 से 100 पॉइंट का एरिया मुझे देखने को मिल रहा है, इसको करो अवॉइड। पहली कंडीशन है ये आपका नो ट्रेडिंग जोन रहेगा। दूसरी कंडीशन है मार्केट अगर हमारा गैप अप ओपन होता है तो सस्टेन करना चाहिए इन लेवल्स के ऊपर, देन हम यहाँ से एक अपसाइड का प्लान करेंगे। ठीक है, मान लीजिए मार्केट हमारा गैप अप ओपन होता है, यहाँ लेवल्स तक आता है, यहाँ डब्लू पैटर्न बनाएगा, उसके बाद हम यहाँ पे कॉल साइड में ट्रेड लेंगे। ठीक है, पुट साइड के लिए इसके नीचे आने दो, तो ये ये वाला एरिया आपका पुट साइड का है, तो यहाँ पे एक पुट साइड का ट्रेड बन सकता है, ज़्यादा नहीं बन सकते हैं, एरिया बहुत बड़ा नहीं है। अगर एक कोई पैनिक फॉल आएगा, पैनिक फॉल आएगा तो उसको हम उसी टाइम में पकड़ने का ट्राई करेंगे। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, टेलीग्राम को ज्वाइन, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है पूछ सकते हो। बट यस, हमने आज कंट्रोल किया और ओवर ट्रेड नहीं करते हुए, ज़बरदस्ती काम नहीं करते हुए लोगों का पैसा बचवाया। पैसा कमाना जितना ज़रूरी है यहाँ पर, उस जब ऐसे दिन आते हैं ना तो पैसा बचाना भी उतना ही ज़रूरी है। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखो, वरना आप एक दिन कमाओगे, एक दिन गवाओगे और अल्टीमेटली मंथ एंड आपका लॉस में ही जाएगा। उससे ही तो बचना है। Thank you so much. Bank Nifty की वीडियो में बात करेंगे बैंक निफ्टी के बारे में।